हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपको बताएंगे मैदे की बर्फ़ी आप घर पर कैसे बना सकते हैं, कितनी आसानी से बना सकते हैं और बिल्कुल मावे जैसी बना सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर डाल लिया है कढ़ाई में डालडा घी और इसको हमने जो है अच्छे से पका लेना है। घी को हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, सिर्फ इसको हमने पिघलाना है। घी हमारा यहाँ पर जो है अच्छे से पिघल चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे मैदा। ये देखिए, घी को हमने जो है अधिक गर्म नहीं करना है, वरना हमारा मैदा जो है एकदम से जल जाएगा। और इसमें ऐसे करके धीरे-धीरे आप इसको डालते रहें और पलटे की सहायता से इसको चला चलाते हुए इसको अच्छे से भून लें। इसमें इस तरह की लम्स पड़ेंगी, यानी कि गांठें पड़ेंगी, आपको है पलटे की सहायता से ही इसमें मिला देनी है और इसको इस तरह से चलाते रहें ताकि हमारा मैदा जो है एक जगह से जले नहीं। मैदे से जो है अच्छी खुशबू आने लग गई है भुने हुए की। हम इसे ज़्यादा नहीं भूनेंगे। ये देखिए, हमारा मैदा भुनकर तैयार है। अब हम इसको निकाल लेंगे, दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। थोड़ा सा ठंडा होने के लिए, इसे ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। ये हमने दूसरे बर्तन में इसको डाल लिया है। इसको हमने ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। अब हम इसमें मिलाएंगे elaichi powder. ये देखिए, मैंने इसको जो है दरदरा पीसा हुआ है इलायची के बीज को, और ये मिला देंगे हम इसमें चीनी पाउडर। ये हमने इसमें जो है चीनी पाउडर को मिला दिया है। दोस्तों, आप क्वांटिटी के हिसाब से इसमें मीठा कम या ज़्यादा मिला सकते हैं। और इसको इस तरह से हाथों की मदद से हम मसल देंगे अच्छे से। ये हमारा जो है अच्छे से मिल चुका है। ये हमने डिब्बा लिया है यहाँ पर प्लास्टिक का, आप देख सकते हो हमने किस तरह का डिब्बा लिया है। आप अब इसमें डाल देंगे इसको। आप चाहे तो जिस तरह के बर्तन में इसको बनाना चाहे बना सकते हैं। मैं इसको जो है अच्छे से इस तरह सेट कर दूंगा। अब हम इसको जो है चम्मच की सहायता से प्रेस कर देंगे हल्का हल्का सा।
और ये हमारा जो है इसमें सेट हो चुका है। अब हम इसको जो है एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारी बर्फ़ी यहाँ पर बनकर तैयार है। सॉरी दोस्तों, वीडियो थोड़ा स्किप हो गया है, इसलिए मैंने इसकी कटिंग पहले ही कर दी। और ये देखिए हमारी यहाँ पर बर्फ़ी कितनी अच्छी बनी है। आप देख सकते हैं कितनी मुलायम, और कोई भी नहीं इसको पहचान सकेगा कि आपने यह मैदे की बनाई है या मावे की। ये देखिए दोस्तों, हमारी बर्फ़ी कितनी परफेक्ट यहाँ पर बनकर तैयार हुई है। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।